हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तू माई चैनल आज मैं अन्बॉक्सिंग करने जा रही हूँ कुछ ब्यूटी प्रोडक्स की जो कि मैंने फ्लिप कार्ड से ओर्डर किया है और ये सेल के टाइम पे मैंने ओर्डर किया था क्योंकि festive sale अभी भी चल ला है मैंने सबको इसको खोल के मैं एक साथ आपको दिखाती हूँ otherwise वीडियो बहुत लंदी हो जाएगा एक एक के अन्बॉक्सिंग करते है तो पहले बात करते हैं हम मस्कारा की जो उपर से दफ्ती के रैपिंग में है अंदर से बहुत अच्छी सी पिंग करण का कार्बोल्ड के से जो के मस्कारा की ही आउटर पैकेजिंग है यह मस्कारा बहुत अच्छा रहता है मैंने इसको पहले भी यूज कर रहता है इस वज़े से मैंने इसका second purchase है यह लॉंग लास्टिंग भी है यह up to 8 to 10 hours easily आपके eyelashes पे रहता है कोई भी smudge नहीं करता है even आप water से face wash करेंगे तब ही यह निकलता नहीं है इसके लिए आपको face wash या makeup remover के ज़रूरत पढ़ती है यह बहुत अच्छा सा steel type का finish है जो कि बहुत अच्छा लगता है देखने में sorry friends अब मैं इसको अंदर से खोल के दिखा देती हूँ इसकी spoolie and all that सब कैसा है friends यह बहुत अच्छी spoolie है जैसे के आप देख सकते हैं यह friends deep black कलर का है मैं आपको अपने हाथ पे लगा के दिखाती हूँ friends यह बहुत अच्छा mascara मुझे अब तक के मिला मैंने बहुत से mascara पहले use किये बट यह मेरा अब इस time तक के favorite mascara इसलिए मैंने इसे second purchase किया है यह travel friendly भी है इसमें बहुत tightly से cap tight हो जाता है यह निकलने वाला नहीं है अगर आप इसको handbag में लेके travel करते हैं फिर है friends slack में invisible foundation जो कि आता है SPF8 के साथ यह glass bottle में है इसका cap plastic का है जिसका shade number है 05 friends make up product अगर glass bottle में होते हैं वो तो जादा दिन तक हराब नहीं होते हैं उसकी quality काफी हद तक maintain रहती है as compared to plastic बट यह traveling में थोड़ा heavy हो जाते हैं बट इसके cap friends काफी tightly packed है यह अंदर आता है एक spatula के साथ जो कि बहुत positive point है otherwise आपको glass की bottle ना नहीं पड़ती है तब उसमें से कभी access निकल आता है तो वो बहुत messy हो जाता है even unhygienic भी हो जाता है तो इसको मैं आपको लगा के दिखाती हूँ friends यह yellowish undertone पे है यह देखे friends यह काफी हद तक के match हो रहा है मेरी skin से अब मैं दिखाती हूँ यह कितना flowy और liquidy है आप देख सकते हैं friends यह देखें ड्रॉप अपने आप गिर गया यह अच्छा खासा flowy है और बहुत thin है बहुत थीक नहीं है कि वो made लगे कि बना बनाया जैसे मूँ पुता हुआ होता है वैसा feeling नहीं देगा यह देखें हैंड पे काफी अच्छे से यह absorbed हो गया है और friends डिरेक्ली उसको रगणना ना शुरू कर दे तो उसे लाइने बन जाती है that create a very bad impression तो यह देखें friends यह बहुत अच्छे से hand में blend हो गया हुआ मैंने अच्छी खासी quantity ली थी ऐसा नहीं कि बहुत कम लिया था जो दिखना रहा हुआ मैंने एक बार swatch किया था फिर एक drop था एंड नेक्स बात करते हैं आई के आइटम की जो कि आई काजल है यह लैक में 22 hours stay वाला काजल है जो कि 180 रूपीज MRP है बट यह भी मुझे discount पे मिला था एंड मैं अब आपको दिखा देती हूँ friends इसके बैक पे क्या instructions दिये हुए है जो कि मैं starting में भूल गई यह देखे friend how to set tips and how to remove इसकी MRP और manufacturing date and all that सब proper mention है एंड यह 0.35 gram of product है in 180 रूपीज बट discount पे मिल जाएगा तो यह simple सा काजल है बहुत लोग use कर चुके होंगे इसकी pigmentation काफी अच्छी होती है यह भी 6 से 5 से 6 गंटे तो आराम से टिकता है फिर 8-10 गंटे भी टिकता है बट 22 hours I don't think यह टिकता है यह total इतना product मिलता है 180 रूपीज में जो की काफी time तक चलता है ऐसा नहीं कि जल्दी खताब हो जगा regular use पे भी आपको 3-4 months चलेगा यह deep black है जो की काफी अच्छा look देता है आपकी eyes को और यह थी total friends और फ्रेंस एक और बात यह जल्दी से smurge नहीं होता है काफी time तक रुकेगा तो यह थी मेरी unboxing beauty products की flip card से थैंक्स पर वाचिंगेट